This is Anand Chauhan here. Welcome to DA English Academy and today we will discuss present continuous tense. ठीक है, पिछली क्लास में हमने किया था PresentContinuous अफर्मेटिव के, तो इसमें कुछ और सेंटेंस देख लेते हैं और आज की क्लास में हम करेंगे अफर्मेटिव, नेगेटिव और इंटरगेटिव। ठीक है, तो देखिए कुछ क्वेश्चन है आपके सामने, इनको हम कर लेते हैं। तो देखिए यदि आपको tense अच्छे से कंप्लीट करना है तो आपको वर्ब ज्यादा से ज्यादा याद होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर पहला हमारा क्वेश्चन है, मैं बाजार जा रहा हूं। सब्जेक्ट क्या है इसमें? मैं, और मैं का इंग्लिश क्या होता है आपका? आई। क्लियर हो गया। चलिए पिछली क्लास में हम देख चुके थे कहां पर हमें हेल्पिंग वर्ब is का प्रयोग करना, कहां पर एम और कहां पर आर। तो आपको PresentContinuous के हेल्पिंग वर्ब अच्छे से याद कर लेना है। PresentContinuous की जो हेल्पिंग वर्ब है वो है आपका इज एम आर। ठीक है, चलिए सब्जेक्ट हो गया <clears throat> आई और हेल्पिंग वर्ब आई के साथ क्या यूज करते हैं हम? एम, बिल्कुल हो गया। चलिए देखिए पहले तो tense की पहचान, मैं बाजार जा रहा हूं, तो जा रहा हूं PresentContinuous का सेंटेंस हमारा ये वाक्य। चलिए तो यहाँ पर सब्जेक्ट हो गया आई, हेल्पिंग वर्ब एम हो गया। अब लेना वर्ब, तो वर्ब क्या है? जाना, तो जाने के लिए वर्ब क्या हमारे पास? गो। ठीक है, और वर्ब के साथ आईएनजी का यूज करेंगे, क्या हो गया यहाँ पर? गोइंग, बिल्कुल हो गया। तो यहाँ तक हमारा कंप्लीट हो चुका। अब ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट क्या बचा हमारा? बाजार। तो गो और कम के साथ टू का यूज करते हैं, तो गोइंग टू बाजार के लिए इंग्लिश वर्ड क्या यूज करेंगे? मार्केट। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा कंप्लीट होता है। अभी हम सेंटेंस का हिंदी से इंग्लिश सेंटेंस बनाना सीख रहे हैं। इसके बाद हम इंग्लिश टू इंग्लिश सेंटेंस को चेंज करेंगे। जैसे कि PresentContinuous है तो इसका PastContinuous में चेंज करेंगे, PastContinuous का PresentContinuous में चेंज करेंगे, इस प्रकार से। अभी सिर्फ हम सेंटेंस को बनाना सीख रहे हैं, बनाने के साथ साथ फिर हम उसको इंग्लिश टू इंग्लिश चेंजेस करते जाएंगे, ट्रांसलेट करते जाएंगे। चलिए तो हमारा सेंटेंस कंप्लीट हो गया। चलिए अगला देखिए, तुम व्यायाम कर रहे हो। व्यायाम मीन्स वही एक्सरसाइज होता है। तुम व्यायाम कर रहे हो, तो देखिए यहाँ पर क्या वर्ड आया? रहे हो, PresentContinuous का है, सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर? यू। तो यू के लिए इंग्लिश वर्ड क्या होगा हमारा? सॉरी, तुम के लिए इंग्लिश वर्ड तुम है ना, तुम का इंग्लिश क्या हो गया? यू। यहाँ पर आप भी होता तो सब्जेक्ट हमारे क्या आता है? यू। चलिए तुम व्यायाम कर रहे हो, कर रहे हो tense की पहचान होती है। देखिए अब व्यायाम करने के लिए हम किसका यूज करेंगे? यहाँ पर वर्ब क्या है? करना, तो सब्जेक्ट you के साथ हेल्पिंग वर्ब क्या लेंगे? आर। तो यहाँ पर हो गया आपका आर। ये देखिए सब्जेक्ट हो गया, ये आपका हेल्पिंग वर्ब। अब ले लीजिए वर्ब, तो वर्ब क्या है? Do. Do means होता है करना, वर्ब के साथ आईएनजी का यूज करेंगे, क्या हो गया आपका? डूइंग। ठीक है ना, क्या करना? ऑब्जेक्ट हमारा एक्सरसाइज। ठीक है, तो व्यायाम एक्सरसाइज हो जाएगा, E X E R C I S E, exercise. तो यू आर डूइंग एक्सरसाइज, आप या तुम व्यायाम कर रहे हो।
चलिए थर्ड एग्जांपल देख लीजिए, वहां सच बोल रही है, तो बोल रही है मीन्स फीमेल है और रही है tense की पहचान। देखिए सब्जेक्ट क्या हो गया वहां, तो वहां के लिए क्या यूज करेंगे शी। अब सी हमारा सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर है, तो इसलिए हेल्पिंग वर्ब क्या यूज करेंगे is, she is. और बोलने के लिए वर्ब क्या है हमारे पास स्पीक, तो यहाँ पर हो जाएगा स्पीक। चलिए ये आपका सब्जेक्ट, ये आपकी हेल्पिंग वर्ब, ये आपकी वर्ब फर्स्ट, इसमें आईएनजी का यूज करेंगे, क्या हो गया स्पीकिंग, बिल्कुल हो गया। चलिए और सच बोलने के लिए ट्रूथ, तो यहाँ पर हम यूज करेंगे the truth. तो सेंटेंस हमारा कंप्लीट होता है she is speaking the truth, वहां सत्य बोल रही है, सच बोल रही है। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, तो अगला है हमारा राम कड़ी मेहनत कर रहा है, तो सब्जेक्ट क्या हो गया राम, भाई मेहनत कौन कर रहा है, राम हो गया, राम कड़ी मेहनत कर रहा है, तो देखिए रहा है tense की पहचान presentcontinuous का ही है ये। चलिए सब्जेक्ट हो गया आपका राम, तो यहाँ पर ले लिया हमने सब्जेक्ट हो गया राम। अब राम किसी का नेम है, सिंगुलर है, हेल्पिंग वर्ब भी क्या यूज करेंगे इज, बिल्कुल हो गया is. Verb ले लीजिए, देखिए मेहनत करने के लिए क्या हो जाएगा आपका, मेहनत करना हो जाएगा वर्क, ठीक है, आईएनजी का यूज करेंगे क्या हो गया वर्किंग, ठीक है ना। और कड़ी के लिए क्या यूज करेंगे तो वर्किंग हो जाएगा यहाँ पर हार्ड, ठीक है ना, हार्ड के लिए कड़ी मेहनत, तो Ram is working hard, Ram कड़ी मेहनत कर रहा है, ठीक है। चलिए सेंटेंस हमारा कंप्लीट है। फिफ्थ वाला देखिए, बच्चे अंग्रेजी सीख रहे हैं, तो सीख रहे हैं tense की पहचान presentcontinuous की, बच्चे के लिए हम यूज करेंगे the children, यहाँ पर हो जाएगा आपका the children, बिल्कुल। अब जो बच्चे, जो हमारा सब्जेक्ट है प्लूरल है, तो क्या यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब are, तो चिल्ड्रन are. अब यहाँ पर देखिए वर्ब क्या है सीखना, तो सीखने के लिए वर्ब क्या है लर्न, क्या है आपका लर्न, आईएनजी का यूज करेंगे, क्या हो गया आपका लर्निंग, बिल्कुल हो गया। लर्निंग के बाद अब अंग्रेजी के लिए क्या वर्ड यूज करेंगे इंग्लिश, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका इंग्लिश। तो the children are learning English, बच्चे अंग्रेजी सीख रहे हैं। तो ये हमारे अफर्मेटिव सेंटेंस है और सभी का हमने देखा हिंदी से इंग्लिश कंप्लीट किया है। अब देख लेते हैं अपन नेगेटिव और इंटरगेटिव। देखिए अभी हमने अफर्मेटिव किया, अब करेंगे अपन नेगेटिव। नेगेटिव मीन्स क्या होता है नकारात्मक। देखिए नकारात्मक जिस हिंदी वाक्य में नहीं का प्रयोग किया गया वो सेंटेंस हमारा नेगेटिव रहेगा। जैसे कि अभी देखा हमने अफर्मेटिव, मैं बाजार जा रहा हूँ, अब क्या सेंटेंस हमारे पास, मैं बाजार नहीं जा रहा हूँ, ये नेगेटिव है। तुम व्यायाम नहीं कर रहे हो, देखिए नहीं आया, नेगेटिव हो गया। वह सच नहीं बोल रही है, ये नेगेटिव हो गया आपका, इसमें भी नहीं का यूज हुआ है। ये सभी सेंटेंस जो आपके क्या है नेगेटिव है। तो नेगेटिव है तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब और हेल्पिंग वर्ब के साथ प्लस क्या करना आपको नॉट, क्या यूज करना है नॉट का यूज करना। देखिए सेंटेंस बना लेते हैं। सब्जेक्ट था हमारा आई, आई और आई के साथ एम, हेल्पिंग वर्ब हो गया, इसके बाद नॉट का यूज करेंगे नॉट। चलिए वर्ब क्या है जाना, गो हो गया आपका, आईएनजी का यूज करेंगे गोइंग टू मार्केट।
Going to the market, यहाँ पे द का यूज करेंगे हम, गोइंग टू द मार्केट। चलिए नेक्स्ट देखिए, तुम व्यायाम नहीं कर रहे हो, सब्जेक्ट क्या आपका यू, यू हो गया, यू के साथ हेल्पिंग वर्ब हमने क्या यूज करा था आर, तो यू आर नॉट का यूज करेंगे नेगेटिव सेंटेंस, तो यू आर नॉट है ना, व्यायाम करने के लिए do I N G का यूज करेंगे डूइंग, और व्यायाम के लिए एक्सरसाइज, ठीक है, ये हो गया आपका नेगेटिव कंप्लीट। चलिए वहां सच नहीं बोल रही है तो नहीं बोल रही है, सी हो गया, हेल्पिंग वर्ब क्या यूज करेंगे सी के साथ इज, यहाँ पर हो गया आपका नॉट, सी इज नॉट, और बोलने के लिए क्या स्पीक, और आई एन जी का यूज करेंगे स्पीकिंग, क्या नहीं बोल रही है सच, तो स्पीकिंग द ट्रूथ, ये हमारा कंप्लीट। देखिए हिंदी में नहीं इंग्लिश में नोट का यूज करा है सभी के साथ, ये नेगेटिव हमारा। सब्जेक्ट क्या था हमारा राम, राम हो गया बिल्कुल, हेल्पिंग वर्ब क्या यूज किया हमने इज, और इसके साथ क्या लगाना आपको नॉट, तो राम इज नॉट, और मेहनत करने के लिए वर्क, तो यहाँ पर हो जाएगा वर्किंग, और कड़ी के लिए हमने क्या यूज करा था हार्ड, तो Ram is not working hard, कड़ी मेहनत नहीं कर रहा। चलिए बच्चे, तो यहाँ पर हो जाएगा द चिल्ड्रन, ये हो गया आपका द चिल्ड्रन, चिल्ड्रन प्लूरल है इसलिए क्या यूज करेंगे सब्जेक्ट के साथ आर, और आर के साथ नेगेटिव है हिंदी वर्ड हमारा तो नोट का यूज करेंगे, तो चिल्ड्रन आर नॉट, और सीखने के लिए वर्ब क्या है लर्न, यहाँ पर हो जाएगा I N G का यूज करेंगे लर्निंग, ठीक है ना। तो क्या नहीं सीख रहे अंग्रेजी, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका इंग्लिश। तो ये हमारे सेंटेंस अफर्मेटिव और ये नेगेटिव, ठीक है ना। हिंदी वाक्य में नहीं का यूज किया हुआ है तो हम हेल्पिंग वर्ब के साथ किसका यूज करेंगे नोट का यूज करेंगे, तो ये हमारा नेगेटिव, ठीक है ना। इक्वेशन लिख लीजिए नेगेटिव के, subject helping verb is am are plus not plus verb first I N G plus object, तो ये हमारे थे नेगेटिव, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, अगली क्लास में अपन करेंगे इंटरगेटिव और इंटरगेटिव प्लस नेगेटिव, ठीक है। आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय मां भारती।